आठवां स्थान प्राप्त की हैं आप, इसके लिए आपको बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएँ हैं हमारी तरफ से। और अभी आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा, आपका शुभ नाम क्या है?
अस्मिता यादव।
रैंक लाई हैं, इसमें आपका क्या योगदान था?
जी। जी, ये मतलब इसका स्टेमिना रहता था लगभग 5 घंटे रोज़ ये पढ़ाई करती थी।
हम्म।
तो उसमें जो हो सकता था मतलब अ, जैसे जो क्वेश्चन फँसता था वो पूछती थी और डेली मैं इसको 1 डेढ़ घंटे, 2 घंटे कभी-कभी एग्ज़ाम रहता था 4-4 घंटे रात में भी मतलब पढ़ाते थे और।
हम्म। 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 हम्म।
जी बच्ची को बहुत बहुत बधाई।
हम्म।
और चूँकि मैं भी कॉलेज का टॉपर रहा हूँ अपने ज़माने में तो मैं सोचता हूँ कि हर साल मेरे कॉलेज के विद्यार्थी हाई स्कूल इंटर में टॉप टेन में वो अपनी जगह बनाएँ।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म। दोस्तों, इस समय हम उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जनपद के बेलघाट क्षेत्र में स्थित हैं और इस समय जो है इंटर और हाई स्कूल का जो रिजल्ट है आउट हो गया है और इस पूरे उत्तर प्रदेश में बेटियों ने, जो भारत की बेटियां हैं, अपना जो है झंडा लहराया है और अपना जो है कीर्तिमान एक स्थापित किया है। इन्हीं तमाम कड़ियों में आज जो है हमारे साथ एक भारत की बेटी है जिसने गोरखपुर जिला में आठवां रैंक लाई है। आइए आज आप लोगों से जो है उनसे रूबरू करवाते हैं। और अभी जो हम उस स्कूल पर हैं जहां से बच्ची ने इस कीर्तिमान को स्थापित किया था। आप इधर देख पा रहे हैं पीछे हमारे जो है माँ गंगई दे इंटर कॉलेज जो है बेलघाट क्षेत्र में पड़ता है। अभी जो हम आपसे बच्ची से जो है आप रूबरू करवाते हैं। जिले में आठवां स्थान प्राप्त की हैं आप, इसके लिए आपको बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएं हैं हमारी तरफ से। और अभी आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा, आपका शुभ नाम क्या है?
अस्मिता यादव.
अस्मिता यादव जी। अस्मिता यादव जी, आपने जो मार्क्स लाई हो, कितना स्कोर किए हैं आपने, कितना percent?
Ninety ninety four point eight three percent.
94.83 percent ना। चलिए, बहुत बहुत आपको जो है फिर पुनः जो है एक बार हमारी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं हैं। अब हम जानना चाहेंगे कि इस तरह से आपका जो क्लास कौन सा था?
Class tenth.
Class tenth था। आपने इस मुकाम को हासिल करने के लिए कितना जो संघर्ष किया है और स्कूल का और घर का जो है इन दोनों ठहर का आपके ऊपर क्या योगदान रहा है, इस पर आप जो है एक प्रकाश डालिए अपना।
स्कूल पे आते थे अध्यापक पढ़ाते थे और घर पे बुआ ने पढ़ाया उसके बाद रिवीजन किया फिर अंक प्राप्त किया।
हम्म। हम्म। बहुत सारे बच्चे इसमें सोशल मीडिया का सहारा लेकर पढ़ रहे हैं, क्या आप भी सोशल मीडिया का सहारा ली थी?
हाँ थोड़ा थोड़ा लिए थे।
अच्छा अच्छा, कितना देर आप सोशल मीडिया पर एक्टिव रहती थी?
बहुत ज़्यादा नहीं बहुत कम ही।
अच्छा अच्छा, अभी जो आप जो इसके पहले जो है कोचिंग वोचिंग भी करती थी?
नहीं कोई कोचिंग नहीं किया।
सेल्फ स्टडी करती थी आप?
हाँ सेल्फ स्टडी स्कूल पे जो पढ़ाया जाता था और घर पे जो बुआ पढ़ाती थी वही।
हम्म। अच्छा अच्छा, टीचर जो स्कूल में थे पूरी अच्छी तरह से गाइड कर रहे थे?
हाँ बहुत अच्छे तरीके से गाइड कर रहे थे।
हम्म, कुछ ऐसा ही है तभी तो इस तरह से आपने इसकी कीर्तिमान को जो है स्थापित कर पाया है। और हम जानना चाहते हैं आप घर पर कितना देर तक लगभग पढ़ती थी?
सुबह को दो घंटे और शाम को तीन घंटे।
यानी कुल मिलाकर पाँच घंटे सिर्फ।
हाँ पाँच।
हाई स्कूल इंटर में बच्चों का जो नींद है पूरी तरह से कहीं ना कहीं गायब हो जाता है बोर्ड के पेपर की वजह से, तो इसलिए हम जानना चाहते हैं तो लगभग आप कितना घंटे सो लेती थी?
आ सेवन।
सेवन घंटे। चलिए, और घर में कौन कौन है आपके?
मम्मी हैं पापा हैं भाई हैं दो और बुआ हैं चाचा हैं।
हम्म। अच्छा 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 अच्छा, फैमिली में आपको सबसे ज़्यादा सपोर्ट किसने किया था?
सभी ने किया था।
अच्छा।
मम्मी पापा बुआ सबने किया था।
अच्छा।
भाई ने भी मदद की थी।
अच्छा अच्छा। एक आम जो बातें हैं, घर की जो बेटियां होती हैं इनके ऊपर जो है पढ़ाई के साथ साथ कई सारे घर के भी काम रहते हैं, इसमें आप कितना अपना योगदान देती थी अपने घर के लिए?
मम्मी काम नहीं कराती थी थोड़ा बहुत करते थे।
अच्छा अच्छा। मतलब कुल मिला जुला करके घर से पूरी तरह से आप फ्री थी पढ़ाई करने के लिए।
हाँ।
अब अगला हमारा सवाल ये है और आखिरी सवाल हो सकता है ये भी हो, नहीं उसके पहले अगला सवाल हमारा ये है कि आपके पिताश्री क्या करते थे?
मेरे पिता एक किसान थे किसान हैं।
अच्छा किसान हैं। चलिए, तो अभी हमारा एक आखिरी सवाल आपसे ये है कि आपके बहुत सारे छोटे जो भाई बहन हैं जो आपसे नीचे भी पढ़ रहे हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे ताकि वो भी जो है आपकी तरह जो है इस भारतवर्ष में अपना परचम लहरा सकें?
वो उनको पढ़ाएँगे और मेहनत करें और
मेहनत
आगे बढ़े।
आगे बढ़ें।
चलिए, हमारी बहुत सारी हार्दिक शुभकामनाएं हैं कि इसी तरह आप जो है आगे बढ़ते रहें। अब जो है हम आपको अस्मिता के जो पिताश्री हैं उनसे भी मिलवाते हैं और जानने की कोशिश करते हैं इस तरह से जो बिटिया ने आज कीर्तिमान स्थापित किया है उसमें उनका कितना योगदान था। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका और बधाइयाँ भी आपको इसकी इस उपलब्धि के लिए।
धन्यवाद धन्यवाद आपको भी।
तो इस समय कैसा लग रहा है अभी आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म, क्या योगदान था जब बिटिया पढ़ रही थी, स्कूल आ रही थी घर से और यहाँ तक में, क्या योगदान था आपका?
हाँ। हमारा योगदान सिर्फ यही था कि लड़की जो है उसको कोई डिस्टर्ब ना हो।
हम्म, हम्म,
और बाकी मेहनत तो मेरी बहन ने किया है और शिक्षकगण ने।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
हाँ।
अभी आगे भी बच्ची को जो है पढ़ना लिखना है, तो कैसी तैयारी आप लोगों की है?
बिल्कुल इनको पढ़ाने के लिए कोई दिक्कत नहीं आएगी।
हम्म, अच्छा अच्छा।
हाँ सभी लोगों का पूरा सहयोग रहेगा।
हम्म, तो आपकी बहन है जो इनको पढ़ाई हैं?
हाँ हाँ जी।
तो अच्छा, तो साथ में जो इनकी बुआ जी भी हैं जिन्होंने काफ़ी जो संघर्ष किया है, उनसे भी जान लेते हैं क्या रोल रहा है अस्मिता को इस जो है पंक्तियों में लाने में। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी बहुत बहुत धन्यवाद है आपका।
आप जो अस्मिता यादव जी हैं जिन्होंने स्कूल में और जिला में जो है टॉप एट पर जो है अपना रैंक लाई हैं, इसमें आपका क्या योगदान था?
जी। जी, ये मतलब इसका स्टेमिना रहता था लगभग पाँच घंटे रोज़ ये पढ़ाई करती थी।
हम्म।
तो उसमें जो हो सकता था मतलब जैसे जो क्वेश्चन फँसता था वो पूछती थी और डेली मैं इसको एक डेढ़ घंटे, दो घंटे कभी-कभी एग्ज़ाम रहता था चार-चार घंटे रात में भी मतलब पढ़ाते थे और प्रैक्टिस कराते थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो जी, हम बीएड किए हैं और टीचर बनने की तैयारी कर रहे हैं।
हम्म, अच्छा, आप क्या करती हैं? हम्म। अच्छा अच्छा, अभी मतलब अभी प्रोसेस में है।
हाँ, टेट सीटेट मतलब निकला हुआ है।
अच्छा अच्छा।
हाँ, यूपी टीजीटी का प्रिपरेशन कर रहे हैं।
अच्छा अच्छा, तो आप डेली इनको पढ़ाती थी, अब कब पढ़ाती थी?
जी, शाम को अक्सर मतलब तीन बजे से चार बजे तक या जैसे मतलब टाइम रहता था, तो कभी-कभी मतलब ज़्यादा क्वेश्चन होते थे तीन से सात ऐसे भी हो जाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
रात में भी प्रैक्टिस कराते थे।
हम्म।
हाँ, इसको जैसे जो दिक्कत होती थी वो सब बताते थे।
आपकी मेहनत और इनका भी मेहनत जो है रंग लाया है, इस पर क्या कहना चाहेंगे, कैसा लग रहा है अभी?
जी, मतलब इतनी ज़्यादा खुशी हो रही है कि कह ही नहीं सकते कि बहुत ज़्यादा हो रही है।
हम्म।
कोई शब्द ही नहीं है कैसे कहें।
चलिए, भारत की बिटिया ने इस तरह से जो है अपना कदम बढ़ा रही हैं और इसमें तमाम लोग परिवार के लोग सहयोग दे रहे हैं। अब हम हम जान लेते हैं स्कूल के जो प्रधानाचार्य हैं उनका इस बच्ची के प्रति क्या लगाव था और कैसे जो है उन्होंने इस पल को जो है अपने आप में जो खुशियों को जो है जाहिर कर रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
जी, धन्यवाद।
आपके स्कूल से बच्ची ने पूरे ज़िले में जो है आठवां स्थान प्राप्त किया है, इस पर क्या कहना चाह रहे हैं?
जी, बच्ची को बहुत बहुत बधाई।
हम्म।
और चूँकि मैं भी कॉलेज का टॉपर रहा हूँ अपने ज़माने में तो मैं सोचता हूँ कि हर साल मेरे कॉलेज के विद्यार्थी हाई स्कूल इंटर में टॉप टेन में वो अपनी जगह बनाएँ।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म
इनके पहले एक बच्चा था पवन सिंह, उसने पूरे ज़िले में दूसरा स्थान प्राप्त किया था।
हम्म
और प्राय एक दो साल छोड़ करके हमेशा अपने कॉलेज के बच्चे हाई स्कूल इंटर में टॉप टेन में जगह बनाते रहते हैं, कोई नई बात नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन ये ज़रूर है कि इस बच्ची ने बहुत अंक प्राप्त किया, जो मेरी उम्मीद से ज़्यादा है।
हम्म हम्म
मैंने इतनी उम्मीद नहीं किया था कि इतना अधिक अंक पाएगी और मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएँ हैं।
हम्म हम्म।
और
और ये जो कीर्तिमान इन्होंने स्थापित किया है, क्या इसके पहले जो लोग थे उनसे काफ़ी जो ऊपर है, इस पर क्या कहना चाह रहे हैं?
जी, इसके पहले भी विद्यार्थी टॉप टेन में अपनी जगह बनाते रहे हैं, कोई नई बात नहीं है, लेकिन सर्वाधिक अंक इस बच्ची ने प्राप्त किया है, यही एक नई बात है।
हम्म हम्म हम्म। चलिए, तो ये थे स्कूल के प्रधानाचार्य जी, जिनके तरफ से इस बिटिया को बहुत सारी ढेरों सारी शुभकामनाएं दी गई हैं। हमारा आखिरी सवाल है इस बिटिया से कि ये बिटिया जो है आगे चलकर क्या बनना चाहती हैं, क्या बनना चाहती हैं आप जीवन में?
मैं आगे चल के आईएएस ऑफिसर होना चाहती हूँ।
आई अफसर बनना चाहती हैं। तो हम चाहते हैं कि इस तरह से जो भी बच्चे मेधावी हैं उनका जो है सहयोग सरकार भी करे, उनको जो स्कॉलर दे, ताकि इस तरह के जो भी बच्चे हैं वह जो है अपना परचम जो है और भी आगे जो है लहरा सकें और इस देश का नाम रोशन कर सकें। और इन्हीं तमाम शब्दों के साथ जो है अपनी बातों को हम यहीं पर विराम देते हैं और फिर से आपको एक बार जो बहुत सारी ढेरों सारी हार्दिक शुभकामनाएं हैं। चलिए।